सुधीर राज सर, जब से सामाजिक काम चल रहा है तो ये बात तो तय है कि जितने भी सामाजिक काम चले उन सामाजिक कामों में हम कभी जीत नहीं पाए, उन सामाजिक कामों का कभी कोई रिजल्ट नहीं आया। इतने सारे संगठन हुए, वो सारे संगठन टूटते चले गए, टूटते चले गए, टूटते चले गए और उनका कभी कोई रिजल्ट नहीं आया। जब संघ काम करता है तो संघ इस बात की गारंटी देता है कि एक संघ ही ऐसा माध्यम है जिससे हम जीत सकते हैं। ऐसा क्यों है कि संघ इस बात को ठोक के कहता है कि हम जीतेंगे तो सिर्फ संघ से ही जीतेंगे, और क्यों हम आज तक संगठनों से जीत नहीं पाए, और अगर ऐसा है तो उसका कारण क्या है?
असल पुरानी जो हिस्ट्री है वो ये कहती है कि सबको अगर जोड़ना है, पूरे जैसे महाभारत या सोलह महाजनपद थे, उनको जोड़ने के लिए जो स्ट्रक्चर तैयार हुआ उस समय, उस समय एक सांघिक स्ट्रक्चर तैयार हुआ था संघ का, और दुनिया में बहुत सारे लोगों ने वो संघ का स्ट्रक्चर अपनाया। तो बहुत बड़े अगर क्षेत्र को, बहुत ज़्यादा भाषाओं को, बहुत ज़्यादा अलग-अलग मतों को, मतांतरों को, बहुत ज़्यादा तरह के विविधता भरे लोगों को, कल्चर को, छोटे-छोटे अलग-अलग तरह की जो कल्चर है उनको, या अलग-अलग क्षेत्रों को जहाँ विविधताएं हैं, डाइवर्स-, डाइवर्सिटीज़ हैं जहाँ, उनको अगर एक साथ करना हो तो आप किसी एक छोटे से मुद्दे को या किसी एक छोटे से बेनिफिट को या किसी छोटे से ऑब्जेक्ट को या एक क्षेत्रीय ऑब्जेक्ट को या एक छोटी सी समस्या को लेकर नहीं इकट्ठा कर सकते। और अगर उनमें झगड़ा लगा दिया जाए, उनमें मतों में अंतर आ जाए, तो फिर तो बिल्कुल नहीं कर सकते। तो आपको एक यूनिवर्सल प्लेटफॉर्म चाहिए, एक ऐसा प्लेटफॉर्म चाहिए जो सभी के लिए एक्सेप्टेबल हो और सभी लोग उस पर यकीन करते हों। तो इसकी शुरुआत जो सिद्धार्थ गौतम हैं उन्होंने की थी। सिद्धार्थ गौतम ने जो प्लेटफॉर्म उस समय बनाया, और उससे पहले वो जिस संघ के मेंबर थे, क्योंकि बुद्ध बनने से पहले जब सिद्धार्थ गौतम थे तो 21 साल की उम्र में एक प्लेटफॉर्म था, भले ही वो छोटा सा कह सकते हैं, पर वो समण कल्चर का था, समण संघ का था और वो सांघिक था। वहाँ से वो प्लेटफॉर्म हुआ। उसके बाद फिर बुद्ध ने जब संघ का काम आरंभ किया, धम्मिक संघ का, तो उन्होंने वही नियम लिए और वही सांघिक स्ट्रक्चर अपनाया, और उसी को बाद में सम्राट ashok ने अपने संविधान में, अपने राज्य के नियम में लागू किया, लोगों के लिए, लोगों के द्वारा, लोगों का।
तो दुनिया में अगर सबको जोड़ना हो तो आपको सांघिक स्ट्रक्चर की आवश्यकता पड़ती है। अब भारत का आप एग्जाम्पल देखेंगे तो भारत के एग्जाम्पल में अगर आप ये कहें आज के समय कि सारी दुनिया के जितने एक मज़हब के, एक मज़हब के, एक मत के या एक रीजन के लोग हैं, उनको जोड़ने के लिए देश से भी परे एक स्ट्रक्चर है उनका, जो सांघिक है।
हम्म।
उनका एक सिस्टम चलता है, वो वहाँ से कमांड करते हैं और पूरी दुनिया में मैसेज जाता है। कई मत चलते हैं ऐसे। भारत में जो लोग आज कामयाब हैं उनका कोई संगठन वाला स्ट्रक्चर कामयाब नहीं है। उन्होंने सभी लोगों को जोड़ने के लिए सांघिक ढांचा अपनाया और वो संख्या में कम थे इसलिए उनको सौ साल लग गए, पर आज वो कामयाब हैं क्योंकि सांघिक ढांचे से। तो उस सांघिक ढांचे में अगर कोई संगठन अपना फन उठाता है या अलग चलने की कोशिश करता है तो वो उसको ख़त्म कर देते हैं या उसको दरकिनार कर देते हैं, उसको रखते नहीं। तो भारत के अंदर अगर आपने सभी समणों को जोड़ना हो, सभी समणों के संगठनों को जोड़ना हो, सभी समणों के धार्मिक लोगों को, धार्मिक लोगों को या सामाजिक लोगों को, सबको जोड़ना हो, तो आपको एक सांघिक ढांचे की आवश्यकता पड़ेगी ही पड़ेगी, क्योंकि लोगों का यकीन अपने संगठन में है। पर जब सबका अपने अपने संगठन में यकीन है तो किसी का दूसरे संगठन में यकीन नहीं होता।
नहीं
तो उनको एक यकीन करने के लिए एक प्लेटफॉर्म चाहिए। पर हमारे जो समण लोग हैं, जो नेता हैं, वो संघ का स्ट्रक्चर भूल चुके हैं। अभी वो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। 2024 में उनका लास्ट एक्सपेरिमेंट है। 2024 के बाद में जनता उनको नकार देगी। जनता कहेगी कि हम संगठनों पर यकीन नहीं करते हैं, क्योंकि सारे संगठन 60-70 साल से और उससे पहले से भी ये यकीन दिलाते हैं कि हम कामयाब होंगे, हम कामयाब होंगे, पर सारे अलग अलग हैं तो कामयाब तो हो नहीं रहे। तो कामयाब जब नहीं होंगे तो लोगों का यकीन उठ जाएगा, फिर वो यकीन दिलाना भी चाहेंगे तो भी यकीन नहीं होगा। पर संघ का यकीन पुराना है, संघ पे भरोसा पुराना है, और ना केवल अपने संघ पे भरोसा है, दूसरे का जो संघ है वो भी कामयाब है, उस पर भी भरोसा है, तो फिर अपने संघ में आना पड़ेगा।
हम्म। उस पर भी भरोसा है।
इसलिए संघ में जीतने की गारंटी है, पहले भी थी, अभी भी है, और संगठन में कभी भी सामूहिक रूप से जीतने की गारंटी नहीं है। आप कहीं इकट्ठे होके संगठनात्मक तरीके से कोई छोटा मोटा काम करा सकते हैं, कोई एफआईआर लिखवा सकते हैं, किसी के खिलाफ प्रदर्शन कर सकते हैं, किसी घटना में कोई भवन टूट गया तो भवन को बनवा सकते हैं, कहीं कोई नौकरी वोकरी का छोटा मोटा केस है तो उसमें आप प्रदर्शन कर सकते हैं, किसी डिपार्टमेंट में आप ट्रांसफ़र पोस्टिंग का है तो उसमें धरना प्रदर्शन कर सकते हैं, कहीं कोई एट्रोसिटीज हुई है तो उसमें कुछ लोग कर सकते हैं। पर देश की सामूहिक या पूरी दुनिया के सामूहिक समूहों की समस्या के लिए संगठन पर लोगों का यकीन नहीं बन सकता।
सोसाइटी एट लार्ज पे संगठन इफेक्टिव नहीं हो सकता।
जबकि कोई छोटी मोटी अगर कोई घटना है, लोकल घटना है, उस पर सोसाइटी के किसी हिस्से पे भी अगर हम बात करें तो उस पर शायद संगठन काम कर जाए, उसकी भी कोई गारंटी नहीं है।
लोकल। हाँ, उसकी गारंटी भी नहीं है, क्योंकि संगठन कब प्राइवेट हो जाते हैं और वो पहले से ही प्राइवेट होते हैं, या कब उसमें पैसे का झगड़ा हो जाता है, या कब उसमें पद पोस्ट का बंटवारा हो जाता है, कब उसमें पोजीशन का हो जाता है।
ऐसे तो बहुत सारे उदाहरण भी देखे गए हैं, रिसेंटली भी ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं जहाँ पे ये देखा जाता है कि एक व्यक्ति अच्छे मन से कोई सच्चा काम करने के लिए चला, लेकिन उसको इतना मज़ा आने लगता है व्यक्तिवाद में, उसकी इतनी जय जयकार होने लगती है, उसको इतना पैसा मिलने लगता है, उसको इतनी जो है इज्जत अटेंशन मिलने लगती है कि उसके अंदर चाहते ना चाहते वो सारे लालच, अहंकार वो सब आ जाते हैं और वो जो किसी कॉज को लेके चल रहा होता है वो फेल हो जाता है।
मैंने तो ऐसे ऐसे भी केस देखे हैं कि नेता खुद अपनी मालाएं देते हैं कि 20 मालाएं मेरे गले में पड़नी चाहिए, और अगर 18 पड़ी हैं तो बाद में दो का हिसाब लेते हैं कि दो, दो माला लेके कौन पक गया।
हम्म।
<laughs> माला तक गिनते हैं इनकी, 20 के पैसे दिए थे, 20 माला क्यों नहीं पड़ी।
हाँ। हाँ।
इतना बुरी तरह से जकड़ा हुआ है सिस्टम ना, बहुत ज़्यादा पद पोस्ट मंच माला माइक में, तो स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है। इसलिए संघ की गारंटी है। पर अफसोस इस बात का है कि संगठन के लोग संघ को समझते तो हैं, पर वो चंदा में, पोस्ट में, पद में, मंच में, माला में, पदाधिकारी, उत्तराधिकारी, भवन में इतने ज़्यादा इन्वॉल्व हो चुके हैं कि वो इसका विरोध करते हैं।
हम्म।
पर अच्छा है, विरोध करेंगे तो भी बात तो जाती है।
मतलब तो ये कहा जा सकता है कि अगर वो संघ को समझते हैं, संघ की जानकारी रखते हैं, संघ के फ़ायदों को जानते हैं और उसके बाद भी अगर विरोध कर रहे हैं तो वो विरोध जान के कर रहे हैं और अपने बेनिफिट के लिए कर रहे हैं।
हाँ।
यानी जितने भी ये इस, इस तरह के लोग हैं वो जितना जितना भी काम उन्होंने अभी तक किया तो ये कंक्लूड किया जा सकता है कि वो अपने लिए किया है। अब उनका जो अपना काम खतरे में आ रहा है तो इसलिए वो संघ का विरोध कर रहे हैं।
हाँ, उनका काम क्या खतरे में आ रहा है दरअसल, अगर उनको कहीं जाएं और जहाँ जाके उनको मंच ना मिले, बीच की कुर्सी ना मिले, वाह वाह ना हो, उनका भाषण ना हो, तो इस बात से वो कांप जाते हैं।
हम्म।
वो बुरी तरह से लालच में फंस चुके हैं, राग में, द्वेष में फंस चुके हैं, अज्ञानता में फंस चुके हैं बेसिकली। और मैं तो ये कहूँगा कि वो ख़त्म हो चुके हैं लोग सारे सारे। उनको सोसाइटी से भी अपना कोई मतलब नहीं है और अपनों से भी कोई मतलब नहीं है।
नहीं, ऐसे तो बहुत सारे लोग हैं और ऐसे लोग इस बात की गारंटी है कि ऐसे लोग कभी हमें जिता नहीं सकते। तो ये तय है कि अगर हमारी जीत होगी तो वो संघ से होगी, क्योंकि अभी तक जितने भी एक्सपेरिमेंट किए गए हैं वो सारे फेल हुए हैं और संघ कोई एक्सपेरिमेंट नहीं है, ये हमारा पुराना कल्चर है। अब जब संघ निकल के आ रहा है, संघ अपना पुराने कल्चर पे चल रहा है, पुराने नियमों पे चल रहा है, तो ये तय है कि संघ ही जिताएगा, संगठन हमको नहीं जिता सकते।
हाँ, ये बात ठीक है, संगठन हमेशा हारेगा और संघ हमेशा जीतेगा। ये पहले भी हुआ है, ये अब भी होगा।
चलिए, संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।
संघ नमामि, संघ नमामि, संघ।